जिस चीज़ का हमें डर था आखिर वही हुआ।
अबे इंडिया वालों अपने इस Jay shah को समझा दो वरना इसकी खैर नहीं है भाई।
रिजवान थोड़ा ऊपर आए हैं, सऊद शकील भी चौदह से फोर्टीन से थर्टीन नवंबर
14 से मतलब <laughs> एक नंबर नीचे आ गया रैंकिंग में।
तेरह पे आए हैं, तो पॉइंट आया, हाँ एक नंबर पीछे आए हैं। तो आप <laughs> के रैंकिंग देख,
बच्ची हमारी परेशान हो गई है रैंकिंग देखकर, सूरत हाल बदल गई है, तब्दील हो गया।
Jay shah की वजह से ये सब कुछ हो रहा है। Jay shah ने ये जानबूझ के कराया है कि ताकि भाई पाकिस्तान का कोई भी प्लेयर टेस्ट रैंकिंग में जो है ना टॉप फाइव में भी भाई ना हो। आई थिंक टॉप फाइव में कोई भी पाकिस्तान का प्लेयर मेरे हिसाब से आई थिंक नहीं है।
ये जलालत हमसे अब बर्दाश्त नहीं हो रही भाई।
भाई हाजमुल्ला की गोलियां जो है वो बोरे भर भर के जो है पाकिस्तानियों ने खा लिए, लेकिन ये पेट का जो दर्द है ना ये खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहा।
एक्सपेक्टेड है कि वो ज्यादातर इंडिया के फेवर में काम करेंगे, वो ज्यादातर ऐसे काम करेंगे जिससे पाकिस्तान को नुकसान हो।
क्यों आ, हमेशा ये सोचने पर मजबूर हो जाते हैं कि नहीं मैचेस इंडिया में हैं तो इंडिया को बेनिफिट है, इंडिया अपने वहाँ से प्लस पॉइंट्स ले रहा है। आईसीसी में इंडिया का रोल है तो आईसीसी के जो फैसले हैं वो पाकिस्तान के खिलाफ इसलिए जा रहे हैं क्योंकि इंडिया का वहाँ पर रोल है।
लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि भाई नंबर तीन से उठा के आप नौ पे डाल दो यार, तीन से उठा के पांच के ऊपर डाल देते हैं।
खुदा की कसम इतना गुस्सा है, इतना गुस्सा है कि बयान नहीं हो सकता।
और इसमें कुछ पाकिस्तान अपने क्रिकेट बोर्ड का भी बहुत बड़ा कसूर है कि हम अपनी लॉबिंग सही से नहीं कर सके, हम अपने कार्ड जो है वो सही तरीके से नहीं खेल सके, इसीलिए जो है वो Jay shah बड़ी आसानी के साथ जो है पाकिस्तान क्रिकेट को आइसोलेट करने में कामयाब हो गए।
कोई ढकी छुपी बात नहीं है कि एशियन क्रिकेट काउंसिल में रहते हुए Jay shah ने कितना गंदा काम किया था, कितना बुरा काम किया था। वो ओपनली इंडिया की साइड लेते थे, वो ओपनली सिर्फ इंडिया के फायदे के लिए चलते थे।
अब अदालत भी हम हैं, वकील भी हम हैं, फैसला भी हम हैं, <laughs> जेल भी हम हैं, सब कुछ हम ही हम हैं भाई। <laughs> अब सिर्फ मुलजिम को पेश करो। <laughs> पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड हाजिर हो।
दोस्तों ये बात आपको पता ही होगी कि पाकिस्तान में अगर कोई पत्ता भी हिलता है तो पूरा पाकिस्तान एक सुर में बोलता है कि ये भारत की साजिश है, ये रॉ की साजिश है। लेकिन यहाँ बात हो रही है क्रिकेट की। दोस्तों बीसीसीआई सेक्रेटरी Jay shah को आईसीसी का नया चेयरमैन नियुक्त कर दिया गया है और पाकिस्तानी पहले से ही ये कहा करते थे कि BCCI is equal to ICC, ICC को बीसीसीआई अपने इशारों पे नचा रहा है। तो अब अगर पाकिस्तानी क्रिकेट के साथ कुछ भी बुरा होता है तो वो इसका जिम्मेदार बीसीसीआई और Jay shah को ही ठहराएंगे। यहाँ पाकिस्तानियों का बुरा सपना सच साबित हो गया है। पाकिस्तानियों को ये बात जब से पता चली है कि बीसीसीआई सेक्रेटरी Jay shah अब आईसीसी को रूल करेंगे, तब से ही पाकिस्तानियों की नींद उड़ी हुई है। दोस्तों आइए देखते हैं इस पर Pakistani Media क्या बातें कर रही है, फिर मिलते हैं वीडियो के अंत में।
जैसे अभी हम ना कुछ दिन पहले बात कर रहे थे कि Jay shah के जी चेयरमैन बनने के चांसेस हैं आईसीसी के, तो अब वो बन चुके हैं और उनके बनते ही बाबर आजम रैंकिंग में नीचे आए हैं, तीसरे नंबर से नौवें नंबर पर गए हैं। रिजवान थोड़ा ऊपर आए हैं, सऊद शकील भी चौदह से फोर्टीन से थर्टीन नवंबर
14 से मतलब <laughs> एक नंबर नीचे आ गए रैंकिंग में।
तेरह पे आए हैं, तो पॉइंट आया, हाँ एक नंबर पीछे आए हैं। तो आप <laughs> के रैंकिंग देख, तो वही रैंकिंग की हम बात कर रहे थे कि रैंकिंग कैसे बदल जाती है, किस तरह से, क्योंकि Jay shah के आते ही हमने देखा था कि पहले हमने देखा था वर्ल्ड कप में भी आ, सुनने में आ रहा था कि इंडिया को सपोर्ट मिली है, तो क्या आप चैंपियंस ट्रॉफी में कुछ तब्दीलियां देखेंगे आप?
बच्ची हमारी परेशान हो गई है रैंकिंग देखकर, सूरत हाल बदल गई है, तब्दील हो गया सब कुछ।
I think India अपना डिप्लोमेटिक जो पावर है वो यूज़ तो करता ही है। <laughs> तो अब उधर आके इसका रैंकिंग से मेरे ख्याल से कोई ताल्लुक नहीं है बिल्कुल भी, क्योंकि रैंकिंग होती है कि आपका एक फिक्स पीरियड होता है, जैसे जैसे आगे टाइम चलता है उस फिक्स पीरियड में आपकी जो परफॉर्मेंसेज हैं वो काउंट होती हैं।
हम्म
अब जैसे अगर बाबर ने पिछले साल अगस्त फिफ्टींथ को कुछ परफॉर्म किया था, उसकी इतनी परफॉर्मेंस थी कि उसके पॉइंट्स ज़्यादा थे, तो जब अब रैंकिंग हुई है तो वो आज से ट्वेंटी फिफ्थ या ट्वेंटी एट से हुई है और नेक्स्ट ट्वेंटी एट तक हुई है,
हम्म
हम्म
तो वो फिर वो पिछली परफॉर्मेंस वो चली जाती है, तो फिर आपकी उसके मुताबिक रैंकिंग होती है कि बाकी प्लेयर्स जो हैं वो कैसे परफॉर्म कर रहे हैं, उन, उनके भी रैंकिंग उसी से काउंट होती है, तो जो उसमें जिनके पॉइंट ज़्यादा होते हैं वो ऊपर आ जाते हैं।
हम्म
तो बाकी I think देखें एक बिल्कुल
मेरे सब सब कुछ ऊपर से गुजर गया, <laughs> मुझे कुछ समझ नहीं आती है इस रैंकिंग की।
हाँ, वो एक पीरियड होता है ना, उसके दौरान जितने पॉइंट्स बनते हैं आपकी परफॉर्मेंसेस के वो होते हैं, काउंट होते हैं। ठीक है,
मुझे सिर्फ इतना पता है कि जब बिजली का बिल आता है उस वक्त आप यूनिट्स देखते हैं कि पहले कितने थे अब कितने थे। मुझे लगता है रैंकिंग भी इसी तरह से कुछ जो है ना वो होती है।
बिल्कुल बिल्कुल ऐसी चलती है।
चले समझ आ रहा है, थोड़ा थोड़ा समझ आ रहा है, लेकिन फिर भी अफसोस की बात यह है कि हम आ, क्यों आ, हमेशा ये सोचने पर मजबूर हो जाते हैं कि नहीं मैचेस इंडिया में हैं तो इंडिया को बेनिफिट है, इंडिया अपने वहाँ से प्लस पॉइंट्स ले रहा है। आईसीसी में इंडिया का रोल है तो आईसीसी के जो फैसले हैं वो पाकिस्तान के खिलाफ इसलिए जा रहे हैं क्योंकि इंडिया का वहाँ पर रोल है। हमारी परफॉर्मेंस भी तो मैटर करती है ना, हम खुद भी तो परफॉर्म नहीं करते हैं। आप बीइंग अ क्रिकेटर आप भी देखते होंगे तो आपको देखकर डेफिनेटली, हम मतलब क्रिकेट नहीं खेलते हैं लेकिन हमें देखकर अफसोस होता है तो आपको तो रोना आता होगा कि ये हो क्या रहा है, ये क्या कर रहे हैं भाई, ये कौन सी बॉल थी, यहाँ पर कैसे आउट हो गए, यहाँ पे ये क्या बॉल करवा रहे हो, सौ चीज़ें आपको फील होता है, आप तो ऑलराउंडर भी हैं।
अब बताइए आप कि अब हम किससे रिक्वेस्ट करें? <laughs> अब तो रिक्वेस्ट करने की जरूरत ही नहीं है। अब अदालत भी हम हैं, वकील भी हम हैं, फैसला भी हम हैं, <laughs> जेल भी हम हैं, सब कुछ हम ही हम हैं भाई। <laughs> अब सिर्फ मुलजिम को पेश करो। <laughs> पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड हाजिर हो। <laughs> तो बताओ भाई किसको बैन करूं सबसे पहले? <laughs> बहुत मजा आ रहा है यार। कल से जो सोशल मीडिया पर पाकिस्तान वाले स्पेशली फेसबुक के ऊपर जिस तरीके से Jay shah को लेकर और आईसीसी को लेकर जो ट्रोलिंग सिस्टम स्टार्ट किए हैं, उससे पता चलता है कि भाइयों का पेट कितना ज्यादा खराब हो चुका है। <laughs> देखें, मैं Jay shah को सिर्फ इतना कहना चाहता हूं कि सर, सबसे पहले आप ये सोचिए कि कल और परसों पाकिस्तान के अंदर 160 बंदों को टपका दिया है, तो ऐसी हालत में पाकिस्तान में चैंपियन ट्रॉफी कराना मेरे ख्याल से ये आपके जो है चेयरमैन बनने पे उंगली भी उठ सकती है, क्योंकि कल को अगर कोई भी टीम पाकिस्तान जाती है और वहां पे कुछ भी होता है तो Jay Shah सर आप भूलना मत कि आप भी इसमें आओगे और लोग आपको भी बोलेंगे कि आपने क्यों ये टीमें पाकिस्तान जो है भेजने के लिए मजबूर की और चैंपियन ट्रॉफी क्यों पाकिस्तान में करवाई। अभी भी टाइम है, चैंपियन ट्रॉफी को पाकिस्तान से कैंसिल कर दो। <laughs> और स्पेशली पाकिस्तान के क्रिकेट बोर्ड के कुछ लोग जो है वो थोड़ा शर्मा के और थोड़ा सा जो है वो अपना मुंह गंदा बना के कॉन्ग्रेचुलेशन Jay Shah ब्रदर, आप आईसीसी के चेयरमैन बन गए। भाई ये कोई तरीका है भीख मांगने का? <laughs> अबे घुटने झुकाओ, हाथ जोड़ो और बोलो कि please sir champion trophy Pakistan में ही करवाओ। <laughs> और Jay Shah भी लाइक जा नहीं करा था, दफा हो जा साले। <laughs> सबसे पहले तो भाई बधाई हो, बहुत बहुत बधाई हो Jay Shah को और पूरे हिंदुस्तान को बधाई हो और सारे क्रिकेट फैंस को जो अफगानिस्तान और हिंदुस्तान और नेपाल और भी बहुत सारे देश है जो आपस में जिनकी बनी रहती है। तो भैया ये जो दर्द है जो Jay Shah का जो है आई आईसीसी का चेयरमैन बनना, ये दर्द ज़्यादातर जो महसूस हुआ है ये थर्मामीटर से पता चला है कि ये कराची, इस्लामाबाद और ढाका में ज़्यादा दर्द हो रहा है। <laughs> भाई बरनोल तो ख़त्म ही हो गया, अब तो हाजमुल्ला की गोलियां भी नहीं मिल रही, इतना इन लोगों का पेट जो है वो <laughs> कब्ज हो गया। <laughs> अच्छा है भाई, अच्छा है। क्रिकेट की दुनिया में हमारे जीते जी, हमारी जवानी में, हमारे होते हुए जो है Jay Shah ICC का चेयरमैन बन चुका है। तो भैया सबसे पहले काम जो है वो यही है कि चैंपियन ट्रॉफी पाकिस्तान में ना हो, बस ये हम चाहते हैं और पूरी दुनिया ये चाहती है। और अब यही टाइम है दोस्तों, यही टाइम है, जितने भी यूट्यूब के ऊपर जो है लोग हैं या क्रिकेट फैंस है या क्रिकेट कंटेंट क्रिएटर्स है या क्रिकेट एक्सपर्ट है, मैं सबसे कहना चाहता हूं कि दोस्तों यही टाइम है, दबा के पोस्ट करो, ट्वीट करो और जो है वीडियोस बनाओ कि चैंपियन ट्रॉफी पाकिस्तान में बड़ी खतरनाक है।
दोस्तों, ये पाकिस्तानियों की पुरानी आदत है कि पाकिस्तानी क्रिकेट के साथ जब भी कुछ बुरा होता है तो इसके लिए वो बीसीसीआई और आईसीसी को जिम्मेदार ठहराते हैं और ये कहते हैं कि आईसीसी को बीसीसीआई अपने इशारों पे नचा रहा है। लेकिन अब पाकिस्तानियों का ये बुरा सपना सच साबित हो गया है और अब BCCI secretary Jay Shah ICC के नए चेयरमैन होंगे। अब यही बात पाकिस्तानी हजम नहीं कर पा रहे हैं कि कैसे हमारा दुश्मन अब हमें अपने इशारों पे नचाएगा। दोस्तों, Jay Shah के आईसीसी चेयरमैन बनने की खबर के बाद आईसीसी ने एक रैंकिंग जारी की। आईसीसी की इस रैंकिंग में पाकिस्तानी खिलाड़ियों को निचले पायदान पर रखा गया है। अब यही सब देखकर पाकिस्तानी एंकर काफ़ी परेशान हो गई है और इसके लिए बीसीसीआई सेक्रेटरी Jay Shah को दोष दे रही है कि Jay Shah हमसे अपनी दुश्मनी निकाल रहा है।
दोस्तों ये तो कुछ भी नहीं है, अगर आप आगे चलकर पाकिस्तानी खिलाड़ी कोई कैच भी छोड़ देंगे तो इसके लिए वो Jay shah को जिम्मेदार बताएंगे। खैर ये तो पाकिस्तानियों की पुरानी आदत है, उनका रोना कभी भी रुकने वाला नहीं है। दोस्तों वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में।